नमस्कार स्टेटेम न्यूस में आपका स्वागत है नजटाने के दिन भर की बड़ी कतिवतिय भर केंद्रिय राज्यमंत्री किरन डिजीजू दो दिवस्य दोरे के तहट शानिवार को शुलनगर में केलो इंडिया सेंटर ओफ एक्सिलेंस और वाटर स्पोर्ट्स अकेडमी का उद्गार्टन करेंगे उन्होंने बरोसा दिलाया है कि जमो कुष्मीर में और ट्रेनिंग सेंटर खोले जाएंगे ताकि युवाओं को और अधिक तराशा जा सके अनन्तनाग के बीच बिहारा में शहीद हुए टेरिटोरियल आर्मी के जवान को आज पूरे सेनिक सम्मान के साथ शुर्धान जली अर्पित की गे जमो कुष्मीर पुलिस ने जमो एरपोर्ट से दो लोगों को गिरफतार किया है और उनके कबजे से इलिगली इंपोर्टिड पचास लाग की कीमत के सोने को जब्त किया है इनकी पहचान अधर प्रदेश के महमद तारिक के तौरपर हुई है और हर्याना के जैवीर के तौर पर हुई है पुलिस को पहले से ही इस बात की जानकारी थी इसके बाद पुलीस ने ये कारवाई करते हुए इन दोनों को गरफतार किया है सामभा के गगवाल इलाके में दो गाउं के बीश पड़ती एक खड में अचानक आग लग गई लोगों की सतरकता और फ्राइब्रिगेट कर्मियों की सतरकता की वज़ा से आग पर काबो पा लिया गया और कोई जानी अमाले नुकसा नहीं हुआ मंगलوار से शुरू हो रहे नवरात्रों के चलते जमोगे शहर मंदिरों में तैयारियां शुरू हो गई है बावेवली माता के मंदिर में भी नवरात्रों को लेकर तैयारियां जोरों से चल रही है जब मुकश्मीर में लगतार करोना संक्रमन के मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं स्रीनगर में आज एक प्राइविट कोचिंग इंसिट्यूट में 19 स्टुडेंट्स जो वो पॉजिटिव पाए गए हैं इसी के मदे नजर डिसी स्रीनगर ने ट्वीट करके एक जानकारी दी है कि स्रीनगर में दो और इलाकों को माइक्रो कंटेन्मेंट जो गोशित किया गया है ये दो इलाके कलोनी रावलपुरा और चिंकरल मोहला हबा कतल हैं स्टेटेम न्यूज में आज बस इतना ही कल फिर मुलाकात होगी नमस्कार